नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। कोरोना काल में ऐसे प्रवासी मजदूर भी हैं जिनकी समस्या अभी भी खत्म नहीं हुई है। ऐसे प्रवासी मजदूरों के लिए अब राहत की खबर है। दरअसल Supreme Court ने एक बड़ा आदेश दिया है। साफ तौर पर सभी राज्य सरकारों को आदेश दिया गया है कि वो जल्द से जल्द राज्य से बाहर फंसे प्रवासी मजदूरों को अपने प्रदेश वापस लाएं। इसके लिए पंद्रह दिन का मोहलत भी दिया गया है। इसके साथ ही यह भी आदेश दिया गया है कि अगर ट्रेन की संख्या कम होती है तो वो ट्रेनें भी बढ़ाई जाएंगी और केंद्र सरकार 24 घंटे के अंदर ट्रेन भी देगी। यानी कि अब जो भी मजदूर बाहर फंसे हैं, जो अभी तक नहीं आ पाए हैं, उनके लिए ये बड़ी खबर है और वो अब अपने प्रदेश वापस जा सकेंगे। Supreme Court ने राज्य सरकारों से कहा है कि प्रवासी मजदूरों के लिए काउंसलिंग सेंटर की स्थापना की जाए, उनका डेटा इकट्ठा किया जाए जो गांव स्तर पर और ब्लॉक स्तर पर हो। इनके साथ ही उनकी स्किल की मैपिंग भी की जाए जिससे रोजगार देने में मदद हो। अगर मजदूर वापस काम पर लौटना चाहते हैं तो राज्य सरकारें मदद करें। अपने आदेश में Supreme Court ने आगे कहा है कि पलायन के दौरान मजदूरों पर दर्ज किए गए लॉकडाउन उल्लंघन के मुकदमे वापस लिए जाएं, सभी मजदूरों का रजिस्ट्रेशन किया जाए और जो मजदूर घर जाना चाहते हैं उन्हें पंद्रह दिन के अंदर घर भेजा जाए। अगर राज्य सरकारें अतिरिक्त ट्रेन की मांग करती है तो केंद्र 24 घंटे के अंदर मांग पूरी भी करेगी। इसके साथ ही Supreme Court का कहना है कि राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों से मजदूरों को रोजगार देने के लिए स्कीम बढ़ाने का भी आदेश है। इसके बारे में प्रदेशों को Supreme Court को जानकारी देनी होगी। Supreme Court ने कहा है कि मजदूरों को सभी स्किल का लाभ दिया जाएगा और स्कीमों के बारे में मजदूरों को बताया भी जाएगा। गौरतलब है कि प्रवासी मजदूरों के मसले पर Supreme Court ने खुद से संज्ञान लिया है। इस मामले में पाँच जून को हुई सुनवाई के दौरान Supreme Court ने कहा था कि हम सभी प्रवासियों को घर पहुंचाने के लिए आपको पंद्रह दिन का समय देंगे। तो Supreme Court के इस आदेश के बाद उन प्रवासी मजदूरों को काफ़ी राहत मिलेगी जो इस वक्त भी बाहर फंसे हैं। अब उनके लिए सरकार ने भी पूरी प्लानिंग कर ली है और केंद्र सरकार सबके साथ खड़ी है। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।